Hi, so in this information video मैं डिस्कस करना चाहता हूं being an EWS is a joke for the B schools. EWS category को क्या बी स्कूल्स ने जोक बना लिखा है? When we talk about the EWS reservation, this is said to be the 10%, but अगर आप आईआईएम अहमदाबाद में देखोगे तो this percentage could be the 2%, 3%. बाकी बी स्कूल में भी EWS category का अगर मैं आरटीआई से देखूं या किसी भी रिप्लाई से देखूं तो जो आपका percentage of the total intake, आपका जो एक्चुअल साइज है वो 2, 3, 4, 5, 6, 7% होता है। तो ये EWS क्या मजाक बना रखा है? When we check the IIM Indore, general का minimum cut off and the EWS का मिनिमम कट ऑफ जो कैट परसेंटाइल है मोर और लेस सेम है, तो हम EWS के लिए इतनी फाइट क्यों मारते हैं? क्या EWS मजाक है? EWS से क्या फायदा होता है, क्या नुकसान है, मैं सब कुछ आपको आज डिस्कस करूंगा क्योंकि बहुत सारे मैसेज मेरे पास आ रहे थे। सर आईआईएम अहमदाबाद में टोटल 397, 398 सीट है। जब वैट पीआई की शॉर्टलिस्ट की गई थी तो EWS की जो शॉर्टलिस्ट हुई थी 37 किड्स की हुई थी, 37 बच्चों की हुई थी। तो अगर मैं 397 का 10% भी लूं तो वी हैव 39 सीट्स। जब हमने देखा कि 39 सीट तो शायद आईआईएम अहमदाबाद में EWS के लिए होगा, शॉर्टलिस्ट 37 बच्चों की हुई, तो मुझे लगा, ऐसा लगा कि वह जन्नत मिल गई है कि 39 सीट्स हमारे लिए है, EWS category के लिए है एंड 37 शॉर्टलिस्ट हुआ है। इसका एक ही मतलब है, मेरा तो हो ही जाना है, बट नहीं होना है क्योंकि आठ ही बच्चों को, only 8 kids went into the IIM Ahmedabad under the EWS category. I am talking about under the EWS. जब हमने वेटिंग लिस्ट मूवमेंट देखने स्टार्ट की, जब मैं CAT 2021 की बात करूं या CAT 2020 की बात करूं, जब वेटिंग, वेटिंग लिस्ट मूव हो रहा था तो EWS का वेटिंग लिस्ट बहुत स्लो मूव हुआ, बाकी बहुत फास्ट मूव हो रहे थे। लाइक जनरल का तो एकदम सुपर फास्ट ट्रेंड था, एससी एसटी में मूवमेंट थी, पीडब्ल्यूडी में भी थोड़े थोड़े मूवमेंट हो रहे थे, बट इस EWS की मूवमेंट बहुत स्लो थी। आईआईएम अहमदाबाद, बैंगलोर और कलकत्ता में ऑलमोस्ट जीरो मूवमेंट हुई थी, जो कि वाजिब है, वो बहुत बीस स्कूल्स बहुत ऊपर है। 8 बच्चों को, 8 किड्स को ले ही रहे हैं तो मूवमेंट तो बहुत स्लो होगी होगी, बट न्यू आईआईएम्स में भी या बेबी आईआईएम्स में भी या अदर बी स्कूल में भी EWS, आखिर EWS क्या है? मजाक है? इतना ज्यादा हमने फाइट मार के EWS का सर्टिफिकेट बनवाया, क्या मजाक है? हमने, अ, बहुत सारा पापड़ बेले हैं EWS certificate के लिए, तो क्या मजाक है? तो सबसे पहली बात मैं आपको बता दूं, EWS is not a joke. Reservation as per the government policy, B schools इसको हमेशा सीरियस लेती हैं। अब जो मैं बोलना चाहता हूं वो सुन लो। इससे पहले की जो बातें, ये बातें आप लोगों की बातें थी, अब मैं अपनी बात करना चाहता हूं और मैं जो भी बोलता हूं सब कुछ क्लियर बोलता हूं, फैक्ट के साथ बोलता हूं। आपको इतना तो पता होना ही चाहिए आगे बढ़ने के लिए, because you are going to be the manager, you are MBA, सब कुछ पता होना चाहिए। तो पहला, 10% reservation for EWS is a wrong statement. ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। एक्चुअली, एक्चुअली जो है up to 10% reservation, not the 10%, maximum 10% हम दे सकते हैं किसको, EWS को, अगर मुझको उस टाइप से कैटेगरी में लोग मिलने स्टार्ट होते हैं तो। मेरा एक बार है, कि हमें टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएशन में इतने चाहिए, हमारा एक बार है कि टेंथ कैट में भी ये परसेंटाइल चाहिए। सबसे पहले ईडब्ल्यूएस में जो शॉर्टलिस्ट होने वाले बच्चे हैं वो बहुत कम है, बिकॉज ईडब्ल्यूएस में फॉर्म्स बहुत ज्यादा बढ़ी गई थी। तो पहला जो क्राइटेरिया है ईडब्ल्यूएस के बच्चे यहीं से बाहर निकलते हैं। उसके बाद फिर वैट पीआई होता है, वहां पे भी वो एक मिनिमम बार को क्रॉस नहीं कर पा रहे हैं। तो हमें ऐसा लगता है कि ईडब्ल्यूएस जो टेन परसेंट अप टू है, दिस इज राइट। हाँ, आई एम अहमदाबाद में इस टाइम टू पॉइंट सम परसेंट है, बैंगलोर में भी मोर और लेस इतना ही है, बाकी बी स्कूल में भी इतना ही है। ईडब्ल्यूएस एट टू नाइन परसेंट कुछ बी स्कूल होल्ड करते हैं, ऐसा है। तो अगर आपको लगता है कि ईडब्ल्यूएस के लिए टेन परसेंट रिजर्वेशन बुकड है तो आप गलत हो। In the top B school और the B schools the reservation of EWS is up to ten percent, ये मैक्सिमम है। तो क्या ईडब्ल्यूएस होने से कोई फायदा होता है? तो देखो, जैसे लोग बनाते हैं कि आई एम इंदौर हो या कुछ और भी हो, जो मिनिमम, मिनिमम कैट परसेंटाइल कौन पूछता है कि मुझे एटी, एटी, एटी चाहिए, मुझे सेवेंटी, सेवेंटी चाहिए। मिनिमम कैट परसेंटाइल बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कुछ लोग यहाँ फंसते हैं। You get the ninety nine percentile और वर्बल में अगर आपका सिक्सटी फाइव परसेंटाइल हो जाएगा तो आपको कॉल नहीं आएगा। कुछ लोग फंसते हैं, लेकिन कभी भी मिनिमम बार को हम लोग नहीं देखते हैं। We talk about the final short list कितने को हुए। अगर हम फाइनल शॉर्ट लिस्ट की बात करें तो ईडब्ल्यूएस का जो आपका थोड़ा सा कंपोजिट स्कोर जनरल से नीचे होता है, तो फाइनल शॉर्ट लिस्ट में ईडब्ल्यूएस को फायदा होती ही होती है। Short listing for the VAT PI, I am talking about the final short listing for the VAT PI. अगर आप मान लो कि final short listing for the VAT PI general का सिक्सटी है, मान लिया कि जनरल का क्या है सिक्सटी है, आप ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट हो और आपका जो पॉइंट्स बना है, जो कंपोजिट स्कोर बना वो सिक्सटी फाइव है, तो आपको ईडब्ल्यूएस से हटा के जनरल की तरह ट्रीट कर दिया जाएगा। और अगर आपका फिफ्टी नाइन पॉइंट फाइव है तो आप जनरल में तो नहीं आते, बट अगर आपके पास ईडब्ल्यूएस कैटेगरी है तो ईडब्ल्यूएस की कैटेगरी में आप दिखोगे ही दिखोगे। तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में होने का ये कहीं मतलब नहीं है कि आप सीट सिक्योर कर रहे हो। बाकी कैटेगरी चाहे वो पीडब्ल्यूडी हो, एससी हो, एसटी हो, एनसी, ओबीसी हो, उसमें होता है कि twenty five percent, fifteen percent, five percent, seven percent वो फिक्स है कि मोरलेस उतना लेंगे, एक दो परसेंट ऊपर नीचे हो सकता है बिकॉज इंटीग्रल नंबर्स में वो काम करता है। तो ईडब्ल्यूएस में ऐसा कहीं नहीं है कि टेन परसेंट आपका होना ही होना है, अप टू टेन परसेंट होना है। अगर आपने सारी क्वालिफिकेशंस क्लियर करते हो तो आप उस टेन परसेंट को अवेल कर सकते हो। हंड्रेड परसेंट जनरल कैटेगरी से लोअर कट ऑफ जाता है कंपोजिट स्कोर वैट पीआई में भी, फाइनल में भी। तो ईडब्ल्यूएस होना एक अपने आप में बून है, बट इसका गलत फायदा उठा के हम दस परसेंट रिजर्वेशन पे जाएंगे ये नहीं है। मैं आपसे बोल रहा हूं, आप अगर ईडब्ल्यूएस में हैं तो आपको एक एडेड एडवांटेज है कि थोड़े से कम मार्क्स में भी आ जाएगा, बट सारे सेक्शन कट ऑफ क्लियर करो, सब कुछ अच्छा करो। तो being an general and being an EWS, अगर जनरल के लिए यहां पे बार है तो ईडब्ल्यूएस के लिए यहां से बाहर है, ये छोटा सा एडेड एडवांटेज आपके पास है। इसे यूज करने से बेटर मैं बोलूंगा कि टॉप फाइट करो। अगर थोड़े से भी अप एंड डाउन होते हो तो आपको डेफिनेटली एडमिशन मिलेगा ही मिलेगा जनरल के कंपेयर में अगर आप देखा जाए तो। आप दो अपना बेस्ट, जनरल हो या ईडब्ल्यूएस हो या एससी एसटी हो या ओबीसी हो, हमें बेस्ट देने की कोशिश करनी है।
क्राइटेरिया या कोई भी अगर रिजर्वेशन है वो गवर्नमेंट पॉलिसी है, उसे करने दो। हमारी पॉलिसी है कि हमें पढ़ना है, बेटर देना है, बेस्ट देना है। तो आपका जो डाउट था कि सर टेन परसेंट का रिजर्वेशन क्यों नहीं है, तो ईडब्ल्यूएस में टेन परसेंट का रिजर्वेशन कहीं नहीं है। This is up to maximum ten percent का रिजर्वेशन हम आपको देंगे। उस मैक्सिमम टेन परसेंट में मैं आपको काउंट करूंगा जो आपके NC, OBC, SC, ST and PWD को हटा दिया जाए तो हमारे पास बचते कौन से हैं, जनरल एंड ईडब्ल्यूएस। तो ये जो फाइट है जनरल और ईडब्ल्यूएस की फाइट है। ईडब्ल्यूएस को थोड़ा सा वेटेज डेफिनेटली मैं दूंगा, बट इसका ये मतलब नहीं है कि मैं टेन परसेंट सीट बी स्कूल बोलता है मैं टेन परसेंट सीट ईडब्ल्यूएस के लिए रोक दूं, ये मतलब नहीं है। और अभी एक और क्या है, कोर्ट में एक फाइट चल रही है ईडब्ल्यूएस को लेके, ये क्या होगा क्या नहीं होगा मैं भी आपको अपडेट कर दूंगा। लेकिन मेरा एक ही बोलना है, किसी भी कैटेगरी में हो, किसी भी जेंडर में हो, किसी भी एकेडमिक डाइवर्सिटी में हो, आपको देना है बेस्ट। और आपके बेस्ट के लिए कैट का एक क्रैश कोर्स मैंने स्टार्ट किया है। रुपीज टू थाउजेंड नॉमिनल फीस है, बाकी का फीस पंद्रह सोलह हजार बीस हजार का होता है क्रैश कोर्स का। ये क्रैश कोर्स का बूस्टर कोर्स है जिसमें मैं अक्टूबर में बहुत फाइट मारने वाला हूं अलजेब्रा और ज्योमेट्री पे, एंड नवंबर में जितना कुछ होगा हम लोग सब कुछ रिवाइड मारेंगे इन द लॉन्गर सेशन और लंबे लंबे सेशन लेके कि दिमाग में आपके फिट हो जाए कि आखिर क्वांट एल आर डी आई में क्या आ रहा है। वर्बल प्रैक्टिस का मैं एग्जांपल मतलब आपको शॉर्ट सीट देता रहूं, आप सॉल्व करते रहिएगा। तो अगर आपको अपना बेस्ट देना है तो ये क्रैश कोर्स प्रॉमिस बैच, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया और बाकी भी कोर्सेज का है लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर लेना, क्योंकि मैंने प्रॉमिस दिया है अपना बेस्ट देने का। आपके बेस्ट देने का टाइम आ रहा है, बेस्ट दो, रिजल्ट को क्लियर करो। EWS reservation is not ten percent but up to ten percent. I hope आपका क्लियर हो गया होगा। तो मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में किसी कॉन्सेप्ट, किसी क्वेश्चन या किसी इंफॉर्मेशन के साथ इसी चैनल पर। Till then, God bless you, happy learning and.